हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि facebook अकाउंट में जो ऐड फ्रेंड आता है उसकी जगह हम follow button कैसे ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले facebook अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे राइट साइड पे टॉप पे थ्री लाइन है, उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेम दिखेगा, नेम के नीचे लिखा है सी योर प्रोफाइल, तो उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि जो दूसरे बंदे हमका हमारा प्रोफाइल देखेंगे तो वो कैसा दिखेगा। ओके, तो यहाँ पे थ्री डॉट है, उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा व्यू एज, तो सिंपली व्यू एज के ऊपर क्लिक कर लेना है। अभी कोई भी दूसरा बंदा हम हमारा हमारे प्रोफाइल को देखेगा तो हमारा प्रोफाइल कुछ इस तरह का दिखेगा और यहाँ पे ऐड फ्रेंड का ऑप्शन दिखेगा। तो हमको क्या करना है, ये ऐड फ्रेंड की जगह follow button ऐड करना है। तो आपको यहाँ पे बैक चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन आएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, तो आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली सेटिंग्स के ऑप्शन के अंदर चले जाना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आपको ऑडियंस एंड विजिबिलिटी के अंदर फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट नाम का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा हु कैन follow मी, तो यहाँ पे अगर आपका सेटिंग ये है फ्रेंड्स का है तो उसको आपको पब्लिक कर लेना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है who can see your followers on your timeline, तो वो यहाँ पे पब्लिक है तो उसको पब्लिक ही रहने दो। फिर आपको यहाँ पे लास्ट में आ जाना है और फ्रेंड्स लास्ट में आपको दिखेगा पब्लिक प्रोफाइल इंफॉर्मेशन। ओके, तो यहाँ पे मेरा अभी फ्रेंड्स के ऊपर है, उसको मेरे को पब्लिक करना है, तो यहाँ पे आपको पब्लिक कर लेना है। और फ्रेंड्स मैं ये फर्स्ट बात आपको बता देता हूँ कि अगर आपका प्रोफाइल लॉक है तो ये पब्लिक सेटिंग आपका सेट नहीं होगा। तो उसके लिए पहले आपको क्या करना है, अपने प्रोफाइल को अनलॉक करना होगा। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे पब्लिक सेटिंग मतलब ये पब्लिक का ऑप्शन सेट कर सकोगे। ओके, तो ये हमारा सेटिंग सेव हो चुका है, सब पब्लिक हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे वापस बैक आ जाना है और ऑडियंस एंड विजिबिलिटी के अंदर ही आपको ऑप्शन दिखेगा how people find and contact you, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। ओके, जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा आपके स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन है Who can send you friend request, तो आपको फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। ओके, तो यहाँ पे who can send your friend, send you friend request में दो ऑप्शन आ रहे हैं, एवरीवन और सेकंड है फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स। ओके, तो आपको यहाँ पे फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स कर लिया है। उसके बाद आपको वापस से बैक आ जाना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको वापस से दिखा देता हूँ कि यहाँ पे राइट साइड पे टॉप पे थ्री लाइन है, उसके अंदर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर सिलेक्ट करना है और यहाँ पे थ्री डॉट है उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। और वापस से आपको यहाँ पे व्यू एस का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको यहाँ पे व्यू एस के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। ओके, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो जब हमने स्टार्ट किया था वीडियो तो आपको यहाँ पे ऐड फ्रेंड दिख रहा था, अब आपको यहाँ पे दिखेगा follow button. तो इस तरह से आप भी अपने प्रोफाइल में ऐड फ्रेंड की जगह यहाँ पे follow button ऐड कर सकते हो। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओके, थैंक यू, जय हिंद।